हेलो बच्चों, मैं Usha Sharma, Victorious International School, Atrauli, Aligarh से। आज हम क्लास एट्थ में चैप्टर सिक्सटीन Jamun ka Ped की रीडिंग करते हैं। ओके, तो यहाँ से देखते हैं बेटा। वह सूचना सेक्रेटरीट तक पहुँची तो कमेटी ने फैसला लिया, चूँकि दबा हुआ आदमी एक कवि है इसलिए इस फाइल का संबंध कल्चरल डिपार्टमेंट से है। अब फाइल कल्चरल डिपार्टमेंट के पास पहुँचा दी गई। वहाँ अनेक विभागों से गुजरती हुई साहित्य अकादमी के सेक्रेटरी के पास पहुँची। वह तुरंत दबे हुए आदमी का इंटरव्यू लेने पहुँच गया। तुम कवि हो? उसने पूछा। जी हाँ। किस उपनाम से शोभित हो? ओस। ओस? सेक्रेटरी ने जोर से चीखा। क्या वही ओस हो जिसका गद्य संग्रह ओस के फूल अभी हाल में प्रकाशित हुआ? दबे हुए कवि ने हुंकार में सिर हिलाया। क्या तुम हमारी अकादमी के मेंबर हो? सेक्रेटरी ने पूछा। नहीं। आश्चर्य है, इतना बड़ा कवि, ओस के फूल का लेखक हमारी अकादमी का मेंबर नहीं। उफ, कैसे भूल हो गई हमसे। इतना बड़ा कवि और कैसी अंधेरी गुमनामी में दबा पड़ा है। गुमनामी में नहीं, एक पेड़ के नीचे दबा हूँ। कृपया मुझे यहाँ से निकालिए, अभी बंदोबस्त करता हूँ। सेक्रेटरी फौरन बोला। उसने अपने विभाग में रिपोर्ट की। दूसरे दिन सेक्रेटरी आया और उस आदमी से बोला, चुनाव पत्र। मगर मुझे इस पेड़ के नीचे से तो निकालो, दबे हुए आदमी ने कराहते हुए कहा। यह हम नहीं कर सकते, सेक्रेटरी ने कहा। जो हम कर सकते हैं हमने कर दिया, और यदि तुम मर जाओ तो तुम्हारे घर वालों को वजीफा दे सकते हैं। मैं अभी जीवित हूँ, कवि बोला। मुझे जिंदा रखो। मुसीबत यह है, सेक्रेटरी बोला, हमारा विभाग सिर्फ कल्चर से संबंधित है, पेड़ काटने का मामला है, कलम दवात से नहीं, आरी कुल्हाड़ी से संबंधित है। इसके लिए हमें फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को अर्जेंट लिखकर भेज दिया। शाम को माली ने आकर दबे हुए आदमी को बताया, कल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के आदमी इस पेड़ को काट देंगे और तुम्हारी जान बच जाएगी। अब दबे हुए आदमी का स्वास्थ्य जवाब दे रहा था। कल तक किसी न किसी तरह उसे जीवित रहना है। दूसरे दिन जब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के आदमी आरी कुल्हाड़ी लेकर पेड़ काटने पहुँचे तो उन्हें रोक दिया गया। मालूम हुआ कि विदेश से हुक्म आया है कि पेड़ को न काटा जाए। अंडर सेक्रेटरी ने बताया, आज सवेरे प्रधानमंत्री दौरे से वापस आ गए हैं। ओके बेटा, तो यहाँ तक आप रीडिंग करेंगे। ओके, सो बाय बेटा।